तो सबसे बड़ी खबर जो अभी हमारे पास तक पहुँच रही है, ये जानकारी प्राप्त हो रही है कि अडानी समूह ने अपने FPO को लेकर एक बड़ा फैसला किया है, जिसमें Adani Enterprises ने कहा है कि वो FPO को रद्द कर रहे हैं और वहीं निवेशकों को पैसा लौटाने की भी बात कही गई है। प्रेस रिलीज जारी कर Adani Enterprises ने इसकी जानकारी दी है, जिसमें कहा गया है कि वो बीस हजार करोड़ के अपने FPO को वापस ले रहे हैं और वहीं निवेशकों को पैसा जल्द ही लौटाया जाएगा। तो आपको बता दें कि 27 जनवरी को Gautam Adani की कंपनी Adani Enterprises ने बीस हजार करोड़ जुटाने के लिए FPO जारी किया था और कंपनी की ओर से स्टॉक एक्सचेंज को इसकी जानकारी भी दे दी गई है। तो एक सबसे बड़ी जो इसमें अहम जानकारी इस समय हमारे पास प्राप्त हो रही है कि जितने भी पैसे हैं निवेशकों के वो लौटा दिए जाएँगे और ये एक डिसीजन जो लिया गया है वो Hindenburg की जो रिपोर्ट आई थी Adani Group को लेकर, उसके बाद ये पैसा वापस देने की बात की गई है। और अडानी समूह के जो चेयरमैन है Gautam Adani, उन्होंने ये भी कहा कि हमें FPO का पूरा सब्सक्रिप्शन मिला था जिसके लिए हम निवेशकों के आभारी हैं। ये ऐसी बात उन्होंने पहले कही थी, पर जहाँ तक अगर इस डिसीजन की बात करें तो Adani Enterprises ने कल ही यानी एक फरवरी को अचानक अपना FPO वापस लेने का फैसला ले लिया और उन्होंने प्रेस रिलीज जारी करते हुए कहा कि वो इस FPO को कैंसिल कर रहे हैं क्योंकि बीस हजार करोड़ रुपए के इस FPO को फुल सब्सक्रिप्शन मिली जैसा कि उन्होंने कहा। और ये भी बोले कि आखिरी दिन पर उनको एक अच्छा रिस्पॉन्स मिला। हालाँकि इकतीस जनवरी को FPO का सब्सक्रिप्शन बंद हुआ और एक फरवरी को इसके कैंसिल होने की खबर भी आ गई। तो अचानक से लिए गए इस फैसले को लेकर Hindenburg रिपोर्ट से जोड़कर देखा जा रहा है, क्योंकि दरअसल अमेरिकी रिसर्च फर्म जो है Hindenburg की रिपोर्ट ठीक उसी वक्त आई थी जब अडानी समूह ने अपना FPO लॉन्च किया था और शॉर्ट सेलर कंपनी ने अपनी रिपोर्ट में आरोप लगाया था कि अडानी की जो कंपनियाँ हैं वो कर्ज के बोझ तले दबी हैं और उनके शेयरों के दाम ओवरप्राइज्ड है और कंपनी से काफी कुछ सवाल भी पूछे गए थे उस रिपोर्ट में। और इस रिपोर्ट के आने के बाद से अडानी जो ग्रुप है उनकी कंपनियों के शेयर गिरने लगे। तो गौरतलब है कि Adani Enterprises ने लगभग पांच करोड़ के जो शेयर की बिडिंग की थी और तीसरे दिन FPO को जबरदस्त रिस्पॉन्स भी मिला और लगभग पांच करोड़ शेयरों, शेयरों की जो है बोली भी लगी, लेकिन जो निवेशकों का इस FPO में खास रुझान नहीं दिखा, जिसकी वजह से इसकी प्राइस ब्रांड की गई थी और वहीं निवेशकों से खूब उत्साह भी दिखाया गया था। पर जिसके बाद एक ये जो कल है अचानक जो फैसला आया है, अब उसको इस रिपोर्ट से जोड़कर देखा जा रहा है।